धात गिरने से नुकसान और आयुर्वेदिक इलाज। पुरुषों की एक यौन समस्या धात गिरना यानी पुरुष की इच्छा के बिना वीर्य का निकलना। अक्सर नींद के दौरान या मल मूत्र त्यागते समय लगने वाले जोर से वीर्य के निकल जाने को ही धात गिरना कहते हैं, जो बिना किसी यौन उत्तेजना या बिना किसी संभोग तैयारी के पहले ही निकल जाता है। धात गिरने से नुकसान। इस समस्या से ग्रसित पुरुष के यौन अंगों में दुर्बलता आ जाती है, जिसमें अनैच्छिक रूप से वीर्यपात होने लगता है। इसके अलावा धात गिरने से काम में ध्यान न लगना, याददाश्त कम होना, वजन कम होना और रोग प्रतिरोधक क्षमता में कमी होना जैसी समस्या होती है।
मोबाइल व ईमेल नोटिफिकेशन के जरिए आयुर्वेदिक उपचार, घरेलू नुस्खे एवं स्वास्थ्य संबंधी नए वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और यूट्यूब के बेल आइकॉन को प्रेस करें।
धात गिरने की समस्या को रोकने का इलाज। नो फॉल एवं महा रसायन कैप्सूल्स धात गिरने की समस्या को रोकने के लिए अत्यंत प्रभावशाली आयुर्वेदिक उपचार है। ये आयुर्वेदिक कैप्सूल समस्या को जड़ से खत्म करते हैं। यह आयुर्वेदिक उपचार मजबूत तंत्रिकाओं, सक्रिय प्रजनन प्रणाली और टेस्टोस्टेरोन हार्मोन की इष्टतम उपलब्धता प्रदान करता है। यह पुरुष के जननांग अंगों की ओर रक्त का प्रवाह अधिक रखता है और पुरुष की शक्ति और पौरुष को बढ़ाने के लिए नसों, ऊतकों और अंगों को पोषण देता है। नो फॉल एवं महा रसायन कैप्सूल्स प्रभावी धातु रोग उपचार के साथ साथ कम कामेच्छा, शीघ्रपतन, नपुंसकता और कम वीर्य की मात्रा जैसी समस्याओं का इलाज करते हैं ताकि पुरुष को उच्च क्षमता और अद्भुत संभोग क्षमता प्राप्त हो। यह आयुर्वेदिक उपचार तंत्रिका कार्यों को उच्च रखकर पूरे पुरुष जननांग क्षेत्र को संवेदनशील रखता है। इससे अनैच्छिक स्खलन रुक जाता है। धातु रोग के कारण वीर्य की बार बार हानि प्रोस्टेट ग्रंथि को परेशान करती है, इसमें सूजन आ जाती है। पेशाब के दौरान स्खलन को रोकने के लिए यह उपचार स्वस्थ प्रोस्टेट कार्यों को बढ़ावा देता है और वीर्य की मात्रा बढ़ाता है।
यह आयुर्वेदिक उपचार दुर्बलताओं और कमजोरियों को दूर करने के लिए काम करता है और विकारों का इलाज करता है ताकि पुरुष को असाधारण संभोग क्षमता प्रदान की जा सके। नो फॉल एवं महा रसायन कैप्सूल्स के बारे में अधिक जानकारी के लिए इस वीडियो को अंत तक देखें। धात गिरने की समस्या को जड़ से खत्म करने के उपाय। इन हर्बल सप्लीमेंट्स का उपयोग करना आसान है। धातु रोग से छुटकारा पाने के लिए नो फॉल एवं महा रसायन कैप्सूल्स दिन में दो बार पानी के साथ लें। नाश्ते के बाद एक और रात के खाने के बाद एक कैप्सूल सेवन करें। नो फॉल एवं महा रसायन कैप्सूल्स का सेवन करने से यह शरीर को उत्तेजित करने वाले हार्मोन को काबू करती है, जिससे वीर्य बार बार बाहर नहीं निकलता है। ये कैप्सूल्स वीर्य की गुणवत्ता को बेहतर करती है, जिससे वीर्य गाढ़ा होता है। इन कैप्सूल्स में कई ऐसे पोषक तत्व भी पाए जाते हैं जो शरीर में पोषण की कमी को दूर करते हैं, जिससे यौन कमजोरी खत्म हो जाती है। यह शरीर के प्रत्येक अंग में पोषण और ऑक्सीजन की आपूर्ति बढ़ाते हैं और शरीर के सभी महत्वपूर्ण प्रणालियों के कार्यों का समर्थन करते हैं। धातु रोग को खत्म करने के साथ ये कैप्सूल्स शरीर को मजबूती भी देते हैं, जिससे पुरुषों में अन्य यौन समस्याएं भी खत्म हो जाती हैं, जैसे कि यौन पावर की कमी, कामेच्छा की कमी, लिंग में तनाव न आना आदि। निष्कर्ष। नो फॉल एवं महा रसायन कैप्सूल्स में जड़ी बूटियों का मिश्रण होता है, जैसे जड़ी बूटियां, अश्वगंधा, शिलाजीत, स्वर्ण भस्म, लौह भस्म, सफेद मूसली, शतावरी, केसर, कौच आदि। ये जड़ी बूटियां धात गिरने की समस्या को दूर करने में अत्यंत फायदेमंद है। ये एक पुरुष के कौमार्य और जीवन शक्ति को बढ़ाते हैं। ये बिस्तर में एक पुरुष को सक्षम प्रेमी बनाते हैं। हर्बल प्रकृति के कारण नो फॉल और महा रसायन कैप्सूल्स पूरी तरह से दुष्प्रभावों से मुक्त है और इन्हें बिना किसी नुस्खे के लिया जा सकता है। धात गिरने की समस्या को रोकने का इलाज।
सौ प्रतिशत प्राकृतिक जड़ी-बूटियों से निर्मित, एक लाख से अधिक संतुष्ट ग्राहक, जी एम पी प्रमाणित गुणवत्ता, संपूर्ण भारत में उपलब्ध।
Buy No Fall and Maha Rasayan capsules from ayush remedies dot in.
Product link video description में दिया गया है।
यदि आप इस तरह की वीडियो को देखना चाहते हैं तो हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें।
और वीडियो को सोशल साइट्स पर शेयर करें।
हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर हमारे साथ जुड़े और हमारी आने वाली नई वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए YouTube के बेल आइकॉन को प्रेस करें।